मैं दिखता हूँ स्वीट इनिसें स्वामी टाइप का ना लेगे ना एक्षिली हूँ बहुत बड़े हरामी टाइप का नमस्का दोस्तों आप देख रहे हैं बॉली अपडेट तो फर्स्ट मैं 2020 को रिलीज होगी बरुन धावान और साड़ा अली खान की माच आउटेट फ्लिम कूली नमबर वान और फ्लिम के मेकर्स के तरब से इस फ्लिम का नए पोस्टर भी रिलीज कर दिया गया है आपको बता दे बरुन धावान की कूली नमबर वान 1995 में रिलीज होगी कूली नमबर वान का एक रिमेक है और 1995 में रिलीज होगी कूली नमबर वान फ्लिम के अंदर मुखे किरदार में थे गोविंदा और करिस्मा कपूर जैसा की इस नय कूली नमबर वान फ्लिम के अंद मुख्य किरदार में है बरुन्धावन और साड़ा अलिखान लेकिन आपको बता दे 1995 में रिलीज हुई कूली नंबर वन भी एक ओरिजिनल फ्रिम नहीं थी और बॉक्स अपिस से करिब 23 करोर की कलेक्शन की थी और बॉक्स अपिस पर एक ब्लोकबस्टर फ्रिम साबित हुई थी और कूली नंबर वन करिस्मा कपूर की केरियर में पहली सक्सेस्पूल फ्रिम थी और Coolie No.1 फ्लिम के लिए गोबिन्दा को Performer of the Decade Award भी मिला था और उस फ्लिम का भी डारेक्टर थे डेविड धावान और इस नय फ्लिम का भी डारेक्टर है डेविड धावान आपको बता दे Coolie No.1 का नया पोस्टर रिलीज किया गया है साड़ा अली खान की जनम दिन पर और उनको जनम दिन मुबारक हो और फ्लिम के मेकर्स के तरफ से पता चला है कि दिवाली पर या तो किष्ट मास के सुब अबसर पर इस फ्लिम का टीजर रिलीज किया जाएगा मार्च या तो एप्रिल के महिने में और फिलाल के लिए अभी जो पोश्टर निकल कर आया है उसे देखकर तो ऐसा ही लगता है कि ये फ्लिम कॉमेडी से भड़ी होगी और परफेक्ट फैमिली एंटर्टेनर फ्लिम साबित हो सकती है और बॉक्सपीस पर भी फिलम को सफलता मिलेगी क्योंकि इस से पहले बरुन धावन की और एक कॉमेडी रिमेक फिलम जुरवार टू को भी बॉक्सपीस पर सफलता मिली थी और Coolie No.1 फिल्म का पोस्टर रिलीस होने के बाद पोस्टर को ओडियन्स की तरफ से पॉजिटिव रेस्पॉंस मिली है जिसके बज़ा से उम्मीद है कि इस फिल्म को भी बॉक्स अविस पर बढ़िया ओपिनिंग मिलेगी सब्सक्राइब करे वली अपडेट चैनल को